नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में।
दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम खास तौर पर उन लोगों के लिए बहुत ही इजी और बहुत ही इफ़ेक्टिव रेमेडीज़ लेकर आए हैं जिन लोगों को पैर में सूजन है। जी हाँ दोस्तों दोस्तों आपने देखा होगा अधिकतर जो डायबिटीज़ के पेशेंट्स होते हैं या फिर ब्लड प्रेशर के पेशेंट्स होते हैं या फिर थायराइड के पेशेंट्स होते हैं, तो इन तीन टाइप के मरीजों में पैरों की सूजन सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। कई बार ऐसा भी होता है कि जो लोग पैर को लटका कर बैठे रहते हैं उनके पैर फूल जाते हैं, इस कारण उनके पैरों में दर्द भी होने लगता है और सूजन सी भी आने लगती है। तो दोस्तों इस समस्या को कैसे दूर करें, क्या कुछ ऐसे उपाय हो सकते हैं जिसकी मदद से इसको आसानी से दूर किया जा सकता है? तो जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में कुछ ऐसे ही घरेलू होम रेमेडीज़ जो कि बहुत ही आसान हैं वो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं, जिसकी वजह से आप पैरों की सूजन को दूर कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं उसके बारे में। दोस्तों pero ki sujan को कम करने का सबसे बेस्ट और सबसे आसान नुस्खा सेंधा नमक का सबसे पहले आता है। जी हाँ, क्योंकि इसमें हाइड्रेटेड मैग्नीशियम सल्फेट के क्रिस्टल होते हैं। यह मांसपेशियों की सूजन को ठीक करने में हेल्प करता है। इसके लिए आपको क्या करना है कि इसे पहले तो पानी में घोलकर 15 मिनट के लिए अपने पैरों को उस पानी में डुबोकर रखना है। इससे आपको दोस्तों 15 मिनट के बाद आराम मिलने लगेगा। उसके बाद आप अपने पैरों को बाहर निकाल सकते हैं, साफ पानी से उसे धो सकते हैं। ऐसा आप दिन में 3 बार ज़रूर करें, आपकी पैरों की सूजन जल्द से जल्द खत्म हो जाएगी। बात करते हैं दूसरे उपाय की दोस्तों, सिंगपर्णी। जी हाँ, सिंगपर्णी एक प्रकार की जड़ी बूटी होती है जो कि खास तौर पर पैरों की सूजन को दूर करने के लिए मानी जाती है। दोस्तों इसमें एंटीऑक्सीडेंट की उच्च मात्रा होती है जिससे मांसपेशियों का खिंचाव जो होता है वो कम होता है। इसे आपको क्या करना है, शहद के साथ लेना है, क्योंकि शहद के साथ इसको लेने से ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होती है, खास करके फीट Swelling यानी कि पैरों की सूजन को दूर करने के लिए। बात करते हैं तीसरी रेमेडी की दोस्तों, अजमोद। जी हाँ, अजमोद भी पैरों की सूजन को दूर करने का बहुत अच्छा उपाय है। ये शरीर में मौजूद जमे हुए एक्स्ट्रा तरल पदार्थों को बाहर निकाल देता है। इससे पैरों की सूजन दूर होती है। इसके इस्तेमाल के लिए इसकी चाय बनाकर पीना सबसे बढ़िया तरीका है। दोस्तों अगला तरीका है पत्ता गोभी का। जी हाँ, पत्ता गोभी में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं। पैरों की सूजन को दूर करने के लिए सभी कारगर होते हैं। इसे प्रयोग करने के लिए पत्ता गोभी को फ्रिज में रखकर सबसे पहले आप ठंडा कर लें। अब इसे पैरों में पट्टी की तरह लपेट दें। अब आधे घंटे बाद पट्टियाँ खोल दें। इससे आपकी पैरों की सूजन दूर हो जाएगी। दोस्तों अगली रेमेडी है सूजन और दर्द को से छुटकारा पाने के लिए जो है वो है अदरक का तेल। जी हाँ, दोस्तों, अदरक के तेल में एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं। ये खून के बहाव को ठीक करता है, इससे पैरों में सूजन जैसी समस्या दूर होती है। दोस्तों, अगली रेमेडी जैतून तेल, दालचीनी, दूध और नींबू के रस को मिलाकर इससे पैरों की मालिश करेंगे तो इससे भी पैरों की मालिश करने से पैरों की जो सूजन है वो खत्म हो जाती है। दोस्तों, अगर दौड़ने की वजह से आपके पैरों में सूजन आई है तो आपको क्या करना है कि ककड़ी को दो टुकड़ों में काट कर पैरों पर रख देना है। चूँकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रचुर मात्रा में होते हैं, इसलिए ये टिश्यूज़ को हील करने में हेल्प करते हैं। तो दोस्तों, ये तरीका भी आप आजमा सकते हैं पैरों की सूजन को दूर करने के लिए। दोस्तों, पैरों की सूजन से छुटकारा पाने के लिए आपको एक और तरीका हम बता देते हैं, जो कि है कि गुनगुने पानी में आपको थोड़ी सी फिटकरी डालकर उसमें अपने पैरों को डुबो देना है। इससे आपका जो ब्लड फ्लो होगा, ब्लड सर्कुलेशन होगा, वो बहुत बेहतर बनेगा। और जब ब्लड सर्कुलेशन एकदम ठीक हो जाएगा तो आपका जो पैरों की सूजन है वो ऑटोमेटिक धीरे-धीरे करके ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों, ये थी कुछ आसान सी रेमेडीज़ जिनका उपयोग करके, जिनको ठीक तरीके से अपनाकर आप अपने पैरों की सूजन से निजात पा सकते हैं। इनमें से किसी एक उपाय को आप आजमा सकते हैं जो आपको आपके हिसाब से बेहतर लगे और उसको ट्राई करें, पैरों की सूजन धीरे-धीरे करके ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों, यही थी मेरी आज की एक और अहम जानकारी आप सभी लोगों के लिए, जो होती है यहीं समाप्त।
तो दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें ताकि हर व्यक्ति तक ये वीडियो पहुंच पाए।